वेल्कम बैक टू थम्स किचन थम्स किचन में आपका स्वागत है आज मैंने बैगन मसाला करी बनाया है तो आए शुरुवात करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले छोटे आकार के बैगन लीना है जिससे मैंने धोकर साफ कर लिया है और जैसे कि आप दे सकते हैं इसमें कट ल कर लें इसी दर बचे हुए मैंगन को भी फ्राई कर लेना है अब इसके लिए मसाला त्यार करेंगे तो जार में मैंने तीन से चार लसुन के कलिया डालेंगे दो हरी मिर्च एक कटा हुआ प्याज मिलाएंगे एक छोटा साद्र का टोगडा मिलाएंगे हाप चमच के प्याज मिलाएंगे और साथ ही कटा हुआ टमाटर मिलाएंगे और अब इन सब का एक अच्छा सा पिष्ट त्यार कर लेंगे यह सबजी के लिए मसाला त्यार है अब इस कड़ाई से फ्राई के हुए तेल को कम कर लें और तेल गर्म हो जाने पर इसमें हापचमान जीरा मि आपनिया मिला इसमें मिलाए अच्छीह दौने नमग डाले कलिए अलका फ्राहि हो जाने पर अब इसमें कटा हुआ राध्या मिलाएं आप म्साला में आपड़ा करें जैसा कि दे सकते हैं, मसाले फ्राही हो चुका है, अब इसमें कद्वकस क्या हुए, कच्छा नारील मिला है और दो से цыतीन मिनट प्राही कलें अब इस होले, यह देखेर घृ करेंगेंगे, यह यह मख़ करने और मसाले के साथ मिख्या चाहिएं अब इसमें ग्रेवी के लिए एक लस पानी मिलाएंगे और इसे ढख कर दो से पांच मिनिट तक पकाएं दो से पांच मिनिट हो चुके हैं यह हमारा बैगन मसाला करी बिल्कुल तयार है इसे रोटी या चावल के साथ परोसे हमारा बैगने अच्छ कावल कर दो से एक लिए नगाई अचाएं